हाई फ्रेंड इस तौकीर आलम है तोड़े वी आ गोइंग तू लर्ड हाउ टू प्रोनाउंस लेटर यू फ्रेंड आज किस वीडियो में हम सिखेंगे कि लेटर यू को कैसे प्रोनाउंस करें फ्रेंड जैसा कि आप जानते हैं इन सभी लेटर्स पर मैं वीडियो बना चुका हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आपको इसका फायदा पहुचा होगा फ्रेंड आएए पर्णनस येशन वाले लेसन में एक कदम और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि लेटर यू का सही आवाज क्या होता है हमारा सबसे पहला रूल है जब दो कांसोनेंट के बीच में यू आए तो यू का आवाज अव होता है जैसा कि फ्रेंड आप यहां देख सकते हैं यह एक कांसोनेंट है और यह भी एक कांसोनेंट है और दोनों के बीच में आया है यू तो जब कंडिशन ऐसा हो कि यू के पहले भी एक कांसोनेंट है और बाद में भी एक कांसोनेंट है तो इस condition में यू का आवाज अव होता है जैसे तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं यहाँ यू दो कांसूर नेट के बीच में आया हुआ है इसलिए इन सभी वर्ट्स में यू का आवाज अव होता है आहिए फ्रेंट्स आज का दूसरा रूल देखते हैं फ्रेंट्स जब यू के बाद एक लेटर छोड़कर य आजाए तो इस condition में यू का आवाज कभी यू और कभी उ होता है जैसे आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर यू आया हुआ है और एक लेटर छोड़कर य आया है यहाँ यू का आवाज यू होगा जैसे कई बार जब यू के बाद एक लेटर छोड़कर य आता है तो यू का आवाज उ बता है जैसे हो सकता है फ्रेंट्स आपकी दिल में यह कोस्टन आए कि कैसे पता चलेगा कि कभ हमको यू का आवाज यू और कभ उ करना है तो मैं कहूंगा फ्रेंट्स इसका कोई खास रूल नहीं है जो मैं आपको बताओं इसे आप प्रैक्टिस के जरिये सिखेंगे और सिर्फ आप ही नहीं बलकि हम सभी इसे प्रैक्टिस के जरिये ही सिखते हैं आईए फ्रेंट्स अगला आवाज देखते हैं फ्रेंट्स यू का एक आवाज उ होता है और सबसे खास बात ये है कि कुछ थोड़े वर्ट्स हैं जहां यू का आवाज उ होता है जैसे बुल, फुल, पुश, पुट, पुशी इन सब भी वर्ट्स में यू का आवाज उ है आईए फ्रेंट्स यू का लाश्ट आवाज देखें friends कुछ थोड़े words हैं जहां you का आवाज you a होता है जैसे pure, lured, cured, manure तो इन सबी words में you का आवाज you a है तो उम्मीद करता हूं friends आपको you का आवाज समझ में आया होगा और आप इस topic पर जम कर practice करेंगे फिर मिलते हैं एक नए आवाज के साथ तब तक के लिए bye आजके इस video में हम a letter का आवाज देखेंगे कि किस condition में a letter का क्या आवाज होता है Dartmouth मैं आपको बताऊँ कि letter a का आवाज a a a e e up होता है अब इन में से किस letter का आवाज कब क्या होगा आजके इस video में सीखेंगे तो चलियो friends, start करते हैं फ्रेंट्स हमारा सबसे पहला रूल है जब ए के बाद एक अच्छर छोड़कर फिर ए हो तो ए का उचारर ए होता है मतलब अगर आपको कोई एक ऐसा वर्ड मिले जहां ए आया हो और उसके बाद एक लेटर छोड़कर फिर ए आया हो तो इस कंडिशन में जो हमारा पहला ए होता है उसका आवाज ए होता है जैसे आप देख सकते हैं यहां ए आया हुआ है उसके बाद एक लेटर छोड़कर फिर ए आया है तो हम इसको कहेंगे सीड यहां भी आप देख सकते हैं एक लेटर छोड़कर फिर ए आया है इसलिए इसक इसलिए हम इसका उचारण करेंगे ए हम कहेंगे कंप्लीट इंटरसीड कानवीन और जीन आप देख सकते हैं एक लेटर छोड़कर फिर ए आया हुआ है तो फ्रेंट्स जब कहीं लिखा हो और एक लेटर छोड़कर फिर ए आया हो तो इस कंडिशन में ए का आवाज ए होता है अगला रूल देखते हैं फ्रेंट्स अभी तक हमने सीखा कि जब ए के बाद एक अच्छा छोड़कर फिर ए हो तो ए का उच्चारण ए होता है लेकिन फ्रेंट्स जो लेटर आप छोड़ रहे हैं अगर वो लेटर आर हो तो ए का आवाज ए अब होता है मतलब इस बात को आप ऐसे भी समझ सकते हैं अगर किसी वर्ड में ए आर ए आया हो तो पहला ए का आवाज ए अब होता है जैसा कि आप यहां एक्जामपर में देखिए यहां पर आया है ए उसके बाद आया है आर फिर आया है इ तो फ्रेंट्स अगर आपको कोई एक ऐसा वर्ड मिले जहां ए आर ए आया हो तो जो पहला ए होता है उसका आवाज ए अ होता है यानि यह लिखा है मी अर यह जो ए है यह मातरा बन गया है और यहां पर आ आप देख सकते हैं तो इसे हम कहेंगे मी अर यहां गौर करिए ए आर ए तो यहां पर ए का आवाज होगा ए हम इसे कहेंगे कोहियर आप यहां देख सकते हैं बाद में आया है ए आर ए तो इसका साउंड होगा इस फिर आप यहां देख स तो friends हमारा दूसरा रूल था कि अगर किसी word में E-R-E हो तो जो पहला E होता है उसका आवाज E-R होता है हो सकता है friends आप सोचें कि दूसरा E का आवाज क्या होगा तो मैं आपसे कहूंगा friends कि जब किसी later के last में E आता है तो E silent होता है यानि वहाँ E का कोई आवाज नहीं होता आगे इस बात को मैं detail से बताऊंगा फिल्हाल यहां मैं आपको बता दूँ कि अगर किसी word के last में E है तो E का कोई sound नहीं होता क्योंकि E silent होता है हम इसे कहते हैं कम उसी तरीके से बहुत ऐसे words है जहां last में E आता है और E silent होता है आए friends तीसरा rule देखते हैं जब दो बेंजन यानी जब दो consonant की बीच में E आता है तो E का आवाज ए होता है जैसे आप यहां देख सकते हैं यह एक consonant है और यह भी एक consonant है लेकिन दोनों की बीच में आया है E जैसा कि आप यहां भी देख सकते हैं L एक consonant है D भी एक consonant है बर दोनों की बीच में आया है E आप यहां भी देख सकते हैं B एक consonant है और G एक consonant है बर दोनों की बीच में आया है E तो friends जब condition ऐसा हो कि दो consonant की बीच में E आये तो E का आवाज ए होता है जैसे, बेड, रिड, विग, लेड, फ्लैड, मैंड, बेग, लेग, पिग, बेल, येल, सेल, फेल, हिल, सैंड, बेन, लेंड, वेल, बेट, वेंट, लेट, सेट, नेट, तो फ्रेंट्स, आपने यहाँ देखा, कि यहाँ E का आवाज A है, क्यों? क्यूंकि यहाँ पर E दो consonant की बीच में आया है Friends जब ER के पहले एक consonant हो और ER के बाद एक consonant हो तो इस condition में ER का आवाज OUT होता है यानि जब किसी consonant के बाद e आ रहा हो और उस er के बाद फिर consonant आया हो तो इस condition में E का आवाज OUT होगा जैसा कि आप देश सकते हैं friends यहां er आया हुआ है और er के पहले और er के बार एक consonant आया हुआ है तो यहां e का आवाज अ होगा इसे हम कहेंगे जग यहां मैं आपको एक और खास बात बताऊं friends British English में जब later r किसी word के last में आता है या फिर later r किसी consonant के पहले आता है तो इन दोनों condition में later r का आवाज नहीं होता जैसे यहां पर आप देख सकते हैं r एक consonant के पहले आया हुआ है तो region में r लिखा जाता है लेकिन जब हम इसका pronounce करते हैं तो r later का pronounce नहीं करते हैं जैसे इसकों कहेंगे जग यानि आप ऐसे समझ सकते हैं इसे हम कहेंगे word मतलब आप इस r को हटा कर बोले इसे हम कहेंगे heart इसे हम कहेंगे shirt तो यहां पर आपने दो बाद सीखा पहला कि अगर दो consonant के बीच में e r आये तो e का आवाज आ होगा और दूसरा अगर later r किसी word के last में हो तो later r का कोई आवाज नहीं होता या later r किसी consonant के पहले आया हो तो भी later r का कोई आवाज नहीं होता ऐसा सिर्फ British English में होता है American English में later r का आवाज हमेशा होता है Friends बहुत जल्दी मैं आप के लिए एक ऐसा वीडियो डाऊंगा जहां आप British और American English में फर्क देखेंगे Friends एक से ज्यादा खंड वाले सब्दों के अंत्र में E-L, E-N, E-N-T, E-R हो तो E का आवाज अब होता है अगर किसी word के last में E-N, E-L, E-R, E-N-T हो तो यहां आए E का आवाज अब होता है जैसे इसे हम कहते हैं token इसे हम कहेंगे barrel इसे कहेंगे skipper इसे कहेंगे stopper इसे कहेंगे rotten यह है current इसे कहते हैं timber यह है giwa तो Friends उमीद करता हूँ कि आपको यह बात याद रहेगा कि एक से ज्यादा खंड वाले सब्द के अंत्र में अगर E-L, E-N, E-N-T या E-R-I तो उसका आवाज A होगा आईए Friends अब last rule देखें Friends, अगर किसी word के last में E आया है तो E silent होता है यानि E का आवाज नहीं होता हम इसे कहते हैं dance हम इसे कहते हैं come इसे हम कहते हैं five यहाँपर E silent है इसे हम कहते है take इसे हम कहते है educate इसे हम कहते हैं time तो friends, जब किसी word के last में e आता है तो e silent होता है लेकिन इस rule के exception है यानि कुछ ऐसे words हैं जिनके last में e आता है और e silent नहीं होता तो फिर आपको वह exception जान लेना चाहिए ताकि learning में कोई कमी नहरा है friends, यहाँ मैंने तीन words लिखा हुआ है और यह exception या अपवाज होते हैं यहाँ last में e आता है और e का आवाज होता है जैसे यह है finale, यह है recipe और यह है simily तो यह तीन ऐसे words हैं जिसके last में e आता है और e का आवाज होता है इसे हम exception या अपवाज कहते हैं friends, अगर वाकई आपको मेरा teaching समझ में आया और आपने इस concept को समझा तो please मेरे तीन question का answer दिजिए comment box में बताएं इन तीनों words का क्या आवाज है answer जरूर दिजेगा, मैं इंतिजार करूँगा तो उमेद करता हूँ friends, आज का यह video आपको बहुत पसंद आया होगा और आप इसे अभी share करेंगे please share जरूर कीजेगा मेरे confidence के लिए ताकि मैं हर रोज आपके लिए एक नएा lesson ला सकूँ फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए, बाई